नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है sequence of work in building construction and renovation. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि नई Construction और रेनोवेशन के दौरान किए जाने वाले कामों को किस सीक्वेंस में करना चाहिए और किन कामों को साथ-साथ भी किया जा सकता है। मैं कुछ क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, अगर आपको इन सवालों के जवाब नहीं पता तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। चलिए मेरे कुछ सवालों का जवाब दीजिए। पहला क्वेश्चन, पहले फॉल सीलिंग करनी चाहिए या पहले फ्लोर टाइलिंग या मार्बल वर्क करवाना चाहिए? पहले दीवार में टाइल लगानी चाहिए या पहले फर्श में टाइलिंग करवानी चाहिए? बाथरूम में पहले वाटर प्रूफिंग करवानी चाहिए या पहले इंटरनल प्लम्बिंग ख़त्म कर लेना चाहिए? लाइट, पंखे, पेंटिंग या वाइट वॉश से पहले लगाने चाहिए या पेंट वर्क ख़त्म हो जाने के बाद? अगर छत में पीओपी फॉल सीलिंग करानी है और दीवार में पीओपी पनिंग करनी है तो आप कौन सा काम पहले करवाएंगे? सिमिलरली पहले छत पेंट करेंगे या पहले दीवार पेंट करेंगे? अगर इन सवालों के जवाब आपके पास है तो आप अभी इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, और अगर आपके पास इन सवालों के जवाब नहीं है तो इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखें। हमेशा की तरह हमारा ये वीडियो भी आपकी नॉलेज को बढ़ा देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको नए घर का Construction स्टार्ट करवाना है तो सबसे पहले आपको पेपर वर्क कंप्लीट करना होगा। पेपर वर्क में सबसे पहले आपको अपने घर का नक्शा बनवाना होगा, फिर वह नक्शा आपको अपने एरिया के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या building and town planning department से पास करवाना होगा। नक्शा आप टू डी या थ्री डी में भी बनवा सकते हैं। Next step is selection of materials. अब आपको यह डिसाइड करना होगा कि आपको अपने घर में किस तरह का मटेरियल यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल, सीमेंट कौन सा लगाना है, ओपीसी या फिर पीपीसी। फ्लोरिंग में टाइल का यूज़ करना है या फिर मार्बल का यूज़। घर की चौखट दरवाजों में कौन सी लकड़ी का यूज़ करना है, पेंट कौन सा करवाना है, लग्जरी इमल्शन या फिर प्रीमियम इमल्शन। सिमिलरली बाथरूम में कौन सी फिटिंग यूज़ करनी है, ब्रांडेड या फिर unbranded and so on. Material selection के बाद नेक्स्ट स्टेप है estimation and costing. Construction start करने से पहले बेटर होगा कि एक एस्टीमेट निकाल लिया जाए कि Construction में कितना खर्च आने वाला है, जिससे कि आप अपने घर की Construction के लिए बजट डिसाइड कर पाएंगे। Next is selection of architect, interior designer और contractor का सिलेक्शन। एक आर्किटेक्ट आपके घर का डिज़ाइन रेडी करेगा, आपकी रिक्वायरमेंट को समझेगा और आपकी स्पेस को प्रॉपरली यूटिलाइज करेगा। स्ट्रक्चरल इंजीनियर एक सिविल इंजीनियर होता है जो आर्किटेक्चरल प्लान पर स्ट्रक्चर डिजाइन करेगा। स्ट्रक्चर डिजाइन से मतलब है कॉलम, बीम, स्लैब आदि की लोकेशन क्या होगी, building के स्ट्रक्चर में कितना सरिया लगेगा और कितने डाया का लगेगा। स्ट्रक्चरल इंजीनियर building पर आ रहे सभी तरह के लोड जैसे live load, dead load, अर्थक्वेक लोड आदि को कैलकुलेट कर एक सेफ स्ट्रक्चर डिजाइन करता है। इंटीरियर डिजाइनर। इंटीरियर का क्रेज तो आजकल वैसे भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। हर कोई चाहता है उसका घर सुंदर दिखे, इसलिए इंटीरियर डिजाइनर का भी उतना ही महत्व है जितना आर्किटेक्चरल और स्ट्रक्चरल डिजाइनर का। इसके बाद आता है एक अच्छे contractor का सिलेक्शन करना। एक अच्छा ठेकेदार आपके बजट में जल्द से जल्द काम खत्म करके देगा, पर आजकल अच्छे contractor मिलते कहाँ हैं और लोगों के पास समय भी नहीं है कि खुद से वह खड़े होकर काम करवा पाए। यहीं पर एंट्री होती है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंट की। अगर आपके पास अपने घर के इंटीरियर रेनोवेशन और Construction का काम देखने के लिए समय नहीं है तो आप एक Construction पीएमसी को हायर कर सकते हैं या Construction प्रोजेक्ट मैनेजमेंट फर्म आपके लिए आर्किटेक्ट, इंटीरियर डिज़ाइनर और contractor की टीम हायर करेगी और Construction साइट पर होने वाली डेली Construction एक्टिविटीज़ को मैनेज भी करेगी। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है साइट एग्जीक्यूशन। जैसे कि आज का हमारा टॉपिक है सीक्वेंस और वर्क को जानना, इसलिए हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करके समझेंगे। पहला न्यू Construction वर्क और दूसरा है रेनोवेशन या फिर interior work. New construction work का सीक्वेंस इस प्रकार है। फर्स्ट इज मार्किंग लेआउट। सबसे पहले जिस जगह Construction का काम किया जाना है उस जगह पर ग्राउंड में चूने से टेम्पररी मार्किंग ड्राइंग की मदद से कर ली जाती है ताकि फुटिंग एक्सकेवेशन का काम स्टार्ट किया जा सके। सेकंड स्टेप है एक्सकेवेशन। जेसीबी या लेबर की मदद से building फाउंडेशन के लिए खुदाई की जाती है। थर्ड स्टेप में सॉइल कॉम्पैक्ट कर फाउंडेशन के बेस में पीसीसी कर दी जाती है। पीसीसी करने के बाद कॉलम फुटिंग और कॉलम का लेआउट किया जाता है। नेक्स्ट स्टेप है सरिया बंधाई, इंग्लिश में कहेंगे स्टील बाइंडिंग। सरिया बंधाई स्ट्रक्चरल इंजीनियर द्वारा दी गई स्ट्रक्चरल ड्राइंग के अनुसार बांधा जाएगा। इसके बाद आता है centering and shuttering and concrete casting. Centering से मतलब है शटरिंग का लाइन, लेंथ और प्लम्ब में होना, और शटरिंग का तो आपको पता ही है। देन कंक्रीट कास्टिंग या पोरिंग। एक building स्ट्रक्चर को तैयार करने के लिए सबसे पहले कॉलम फुटिंग को कास्ट किया जाता है, फिर कॉलम के बाद स्लैब को, फिर नेक्स्ट फ्लोर के कॉलम और स्लैब। सिमिलरली यह प्रोसेस आगे भी फॉलो होता रहता है। फिर कुछ ही महीनों बाद आपका स्ट्रक्चर बन तैयार हो जाता है। इसके बाद शुरू होता है ब्रिक मैसनरी और प्लास्टर वर्क। सबसे पहले ब्रिक वर्क मैसनरी के काम को ख़त्म कर दिया जाता है, फिर उसके कुछ दिनों की तराई के बाद प्लास्टर का काम शुरू किया जाता है। पर अभी रुको ज़रा, ऐसे कैसे प्लास्टर का काम स्टार्ट कर देंगे? प्लास्टर से पहले तो बहुत से काम पहले ख़त्म करवाने होंगे, जैसे बिजली का काम, कंडक्टिंग, प्लम्बिंग का काम, एसी कॉपर पाइपिंग और ड्रेन का काम। प्लास्टरिंग से पहले इन सभी कामों को ख़त्म करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बिजली वाला स्विच बॉक्स और कंडक्ट के लिए वॉल चेजिंग करेगा। सिमिलरली प्लम्बर और एसी वाला भी दीवार में झीरी कटिंग करेगा अपने काम को करने के लिए। इसलिए बेटर है इन सभी काम को कर लेने के बाद ही दीवारों को प्लास्टर किया जाए।
इसी तरह एक्सटीरियर वॉल्स के प्लास्टर को ख़त्म करने से पहले इन सभी कामों को ख़त्म कर लें, नहीं तो बाद में रिपेयर वर्क करते रह जाएंगे। साथ ही साथ डोर और विंडो, चौखट आदि लगवाना भी बहुत ज़रूरी है। अभी और सुनिए, प्लास्टरिंग के काम का सही सीक्वेंस है पहले छत का प्लास्टर करना, फिर दीवारों पर प्लास्टर करना। प्लास्टरिंग वर्क ख़त्म हो जाने के बाद इंटीरियर फिनिशिंग वर्क स्टार्ट होता है। इंटीरियर फिनिशिंग वर्क में POP false ceiling, POP panning, tiling, marble work, house painting, wallpaper और कारपेंटर वर्क शामिल हैं। फिनिशिंग वर्क में इस एरिया के लिए अलग Sequence Of Work होता है। रूम से स्टार्ट करते हैं। अगर एक रूम को फिनिश करना है तो सबसे पहले प्लास्टर के बाद रूम की इलेक्ट्रिकल वायरिंग कंप्लीट की जाएगी, फिर फॉल सीलिंग की जाएगी। फॉल सीलिंग ख़त्म हो जाने के बाद दीवारों पर वाइट सीमेंट पुट्टी या पीओपी पनिंग की जाएगी। उसके बाद फ्लोर टाइलिंग का मार्बल वर्क किया जाएगा। फ्लोर टाइलिंग वर्क ख़त्म हो जाने के बाद कारपेंटर वर्क, अलमीरा, डोर्स और विंडोज़ या हर तरह के वुड वर्क को फिनिश किया जाएगा एंड then paint polish का काम किया जाएगा। पर पेंट करने से पहले ध्यान रखें, ceiling lights, electric switch board का काम फिनिश हो जाना चाहिए। लास्ट में बस स्विच की कवर प्लेट ही रह जाएगी। पेंटर का काम खत्म होने का मतलब है अब वहाँ कोई काम नहीं करेगा। सिमिलरली यह sequence living room, bedroom, study room, lobby आदि के लिए फॉलो होगा। अब बात करते हैं बाथरूम को फिनिश करने के लिए क्या सीक्वेंस फॉलो होता है। देखिए, बाथरूम में सबसे पहले काम शुरू होगा प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन का। प्लम्बर सॉलिड वेस्ट और ड्रेन वाटर पाइप के लिए बाथरूम फ्लोर में होल करेगा ताकि पाइप को शाफ्ट से या भारी दीवारों से बाहर निकाला जा सके। साथ ही प्लम्बर दीवार में आ रहे शावर, डाइवर्टर, स्पाउट, टैप आदि की दीवार में झीरी कटिंग कर देगा, पर ध्यान दें अभी सिर्फ कटिंग वाला काम करना है। सिमिलरली इलेक्ट्रिशियन भी वॉल कटिंग वाला काम फिनिश कर देगा। अब स्टार्ट होगा वाटर प्रूफिंग का काम। सबसे पहले बाथरूम फ्लोर की वाटर प्रूफिंग की जाएगी, फिर चारों दीवारों की एक एक मीटर ऊंचाई तक वाटर प्रूफिंग कर दी जाएगी। वाटर प्रूफिंग के बाद प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन अपना काम ख़त्म करेंगे। लास्ट में फिर एक बार वाटर प्रूफिंग का काम किया जाएगा, जिसमें फर्श में डले प्लम्बिंग पाइप्स को उस जगह से सील किया जाएगा जिस जगह से वह शाफ्ट में जा रहे हैं या फिर बाहर निकल रहे हैं। अब बाथरूम के संकन स्लैब को खंडर या लाइट वेट ब्लॉक से भर दिया जाएगा। फिर उसके ऊपर पीसीसी दीवारों पर प्लास्टर ख़त्म होने के बाद मार्बल या टाइलिंग वर्क का काम स्टार्ट किया जाएगा। टाइलिंग का सही सीक्वेंस है पहले दीवार की टाइल लगवाना, फिर फ्लोर की टाइल लगवाना।
लास्ट फॉल सीलिंग की जाएगी, फिर पेंट पॉलिश का काम, उसके बाद ग्लास पार्टीशन और प्लम्बिंग फिटिंग इंस्टॉल कर दी जाएगी। इस तरह आपका बाथरूम देखते देखते ही रेडी हो जाएगा। अब बात करते हैं किचन की। किचन के केस में Sequence Of Work दो तरह का हो सकता है, मॉड्यूलर रेडीमेड किचन के लिए अलग और कारपेंटर मेड किचन के लिए अलग। मॉड्यूलर किचन के केस में सबसे पहले किचन की ड्राइंग बनेगी, फिर ड्राइंग के हिसाब से प्लम्बिंग और इलेक्ट्रिकल का काम होगा, फिर टाइलिंग का काम होगा। अंत में रेडीमेड फैक्ट्री मेड किचन बनकर आएगा और साइट पर ही इंस्टॉल हो जाएगा और काउंटर टॉप ग्रेनाइट भी कैबिनेट के ऊपर ही फिट हो जाएगा। ट्रेडिशनल और कारपेंटर मेड किचन के केस में सबसे पहले किचन की ग्रेनाइट शेल्फ डलेगी, फिर इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग का काम होगा, फिर वॉल एंड फ्लोरिंग टाइलिंग होगी, उसके बाद कारपेंटर किचन कैबिनेट बनाएगा। इसी सीक्वेंस में किचन का भी काम खत्म किया जाएगा। पर आप सोच रहे होंगे कि भाई इतनी देर से कहानी सुना रहा है, अगर सीक्वेंस काम में नहीं किया जाएगा तो ऐसा क्या हो जाएगा? इसका आंसर यही है, अगर टाइलिंग पहले की और फॉल सीलिंग बाद में तो टाइल का डैमेज होने का खतरा है, क्योंकि पीओपी वाला स्काफोल्डिंग करेगा, हैवी मटेरियल टाइल पर डालेगा, टाइल डैमेज करेगा। ऐसे काम करने पर नुकसान पक्का है। सिमिलरली अगर पेंट दीवार में पहले किया हो, जब छत पेंट करेगा तो पेंट का सारा छींटा दीवार पर आएगा। अब आप समझ जाओ सीक्वेंस में काम करना बेटर है या फिर जैसे तैसे। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching civil dimensions.